Hello everyone, welcome to our YouTube channel. उम्मीद करता हूँ आप सब बढ़िया होंगे। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं allindiaayushcounseling के registration process के बारे में। step wise बात करेंगे, हर स्टेप के बारे में बात करेंगे कि आपको अगला स्टेप क्या करना है। तो जिन जिन लोगों ने अब तक TELGRAM CHANNEL ज्वाइन नहीं किया है वो फटाफट से ज्वाइन कर ले, वहाँ पे आपको लेटेस्ट अपडेट मिलते रहेंगे। और किसी को कुछ भी पर्सनल पूछना हो तो मुझसे Instagram पर पूछ सकते हैं। दोनों का ही लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो सबसे पहले आपको क्लिक करना है न्यू registration पे, आपके लेफ्ट साइड पे। तो जैसे ही आप लेफ्ट साइड पे न्यू registration पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुल जाएगा। तो इंटरफेस खुलने के बाद सबसे पहले आपको तो एक फ़ोन अपने साथ में रखना है जहां पे आपको ओटीपी आएगा और वो आपको यहाँ पे फिल करना होता है। तो देखो, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना रोल नंबर फिल करना है, नीट वाला नीट वाला रोल नंबर फिल कर लें। उसके बाद आपके एप्लीकेशन नंबर आपको फिल करना है, आपके एडमिट कार्ड पे लिखा होगा तो वहाँ से आप फिल कर लें उसको। एप्लीकेशन नंबर आपने फिल कर लिया, उसके बाद आपको डालना है वहाँ पे अपना नाम। नाम आपने चेक करके डालना है, एक बार क्रॉस चेक कर लें कि आपने जो नीट में जो आपका जो एडमिट कार्ड है वहाँ पे जो नाम है वो इससे सिमिलर है या नहीं। सिमिलर हो तो वही नाम भरें। कैंडिडेट आपने नेम भर दिया, उसके बाद आपने भरना है मदर्स नेम। तो मदर्स नेम में आप भर दें। उसके बाद आपने भरनी है डेट ऑफ बर्थ। नीचे आपने डालना है अपना फ़ोन नंबर, मोबाइल नंबर डालना है, कोड आगे लगा हुआ है प्लस नाइन वन, मोबाइल नंबर डालना है, वही डालना है जहाँ पे आपको ओटीपी आएगा। तो अपने साथ एक फ़ोन रख के रखना जिसमें वो ओटीपी आएगा, ठीक है। और साथ में आपने नीचे डाल देनी है वहाँ पे ईमेल आईडी, अपनी ईमेल आईडी पे भी ओटीपी आता है, तो आपको ये दोनों ही चीज़ें डाल देनी है, ठीक है। उसके बाद आपको वहाँ पे डालनी है सिक्योरिटी पिन। तो देखो आपको नीचे सिक्योरिटी पिन दिख रही है यहाँ पे Y T S H L P, तो आपको भी अलग से कोई सिक्योरिटी पिन आ जाएगी, तो वो आपको यहाँ पे फिल कर देनी है।
बाद आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ से आपने एग्री पे क्लिक करके फिर आपने क्लिक here to proceed कर देना है। तो क्लिक here to proceed करने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा ईमेल के नीचे यहाँ पे दिख रहा है आपको कंप्लीट मेलिंग एड्रेस। आपको अपना ईमेल एड्रेस नहीं डालना है, यहाँ पे आपको डालना होगा।
आपने अपना हाउस नंबर डालना है, आपने अपने यहाँ पे जीमेल अकाउंट नहीं डालना है, अपने जीमेल आईडी को याहू आईडी कुछ भी नहीं डालनी है, अपने यहाँ पे अपना हाउस नंबर डालना है, जो भी आपका डिटेल्स है हाउस की, ठीक है। वो डालने के बाद आपने डालना है नीचे पिन कोड, आपकी सिटी का जो पिन कोड है वो आपने यहाँ पे फिल कर देना है। और नीचे आपने डालना है ऑल्टरनेट मोबाइल नंबर, अगर आपके पास कोई है तो, क्योंकि अगर कल को आपको कोई कॉल नहीं लगती है या कोई भी जो मैसेज रिसीव नहीं होता तो वो ऑल्टरनेट नंबर पे आ जाता है, तो आपने ऑल्टरनेट नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद एक और फ़ोन नंबर है, यहाँ पे आप डाल सकते हैं, या जो पुराना फ़ोन नंबर डाला था वो डाल सकते हैं, या कोई नया भी डाल सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपने सिक्योरिटी क्वेश्चन डाल लेना है। सिक्योरिटी क्वेश्चन इसलिए ज़रूरी होता है अगर आप कल को पासवर्ड भूल जाते हो तो उसके बाद आपको ये सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो इससे भी आप अपना पासवर्ड रीसेट कर सकते हो, ठीक है। आपने यहाँ पे सिक्योरिटी आंसर डाल देना है।
कुछ भी डाल सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे एक पासवर्ड चूज़ कर लेना है। पासवर्ड ऐसा चूज़ करना जो बिल्कुल सिक्योर हो, ठीक है। एक अल्फ़ाबेट डाल देना, एक नंबर डाल देना, एक स्पेशल नंबर डाल देना, तो ऐसे करके अपना पासवर्ड बना लेना, ठीक है। स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना आपको यहाँ पे लिखा आ जाएगा। उस पासवर्ड को दोबारा कंफर्म कर देना नीचे, ठीक है। नीचे ओटीपी फिल करना है, जो आपका फ़ोन में जो ओटीपी आया है वो यहाँ पे फिल कर दें। उसके बाद नीचे कैप्चा कोड जो नीचे लिखा आ रहा है सिक्योरिटी पिन, वो आपने डाल देना है। डालने के बाद आपने प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद आपको इंटरफेस कुछ इस तरह से देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपकी डिटेल्स आ जाएंगी, ये मैंने हाइड कर दी हैं अभी। तो देखो यहाँ पे लिखा है the candidate is registered successfully. जब आप सक्सेसफुली रजिस्टर्ड हो जाएंगे उसके बाद
क्लिक here to log in पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे वैसे ही आपको एक कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपने अपना रोल नंबर डाल देना है। रोल नंबर के बाद आपने अपना पासवर्ड डाल देना जो आपने बनाया था। सबमिट करने के बाद आपको कुछ इस तरह से दिखने को मिलेगा। आपकी डिटेल्स आ जाएंगी ऊपर और नीचे होम पे देखो आपने पढ़ना है। अब यहाँ पे आपने फॉर्म फिल करना है, have you pass tenth with subject Urdu, Arabic और पर्शियन। अगर आपने बी यू एम एस में एडमिशन है तो आपको उर्दू आनी चाहिए, ठीक है। येस है तो येस कर दें, नो है तो नो कर दें।
अपना रिलीजन फिल करना है, अगर हिंदू है तो हिंदू फिल कर दें, अगर सिख है तो सिख फिल कर दें, मुस्लिम है तो मुस्लिम एक्सेट्रा, ठीक है। उसके बाद आपने अपनी मदर टंग फिल करनी है। मदर टंग में आप अगर जैसे आपकी बोली हिंदी है तो हिंदी भर दें, इंग्लिश है, तमिल है, जो भी आपकी जो मदर टंग है वो वहाँ पे फिल कर दें, ठीक है। उसके बाद जो ये पुरानी डिटेल्स हैं जैसे कि पर्सन विद डिसेबिलिटी तो नो पहले से ही हुआ हुआ है, नेशनैलिटी इंडियन है, ठीक है। उसके बाद आपने मूव टू नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप मूव टू नेक्स्ट पे क्लिक करोगे आपको अब डीम्ड के लिए पूछा जाएगा। तो अगर आपने डीम्ड के लिए अप्लाई करना है, डीम्ड कोटा काउंसलिंग के लिए, तो आप येस कर दें, नहीं तो आप नो कर सकते हैं, ठीक है। इनकी कॉलेज की फ़ीस ज़्यादा होती है तो आपने देख के फिल करना है, ठीक है। अब आपने मूव टू नेक्स्ट पे करेंगे तो ऑल इंडिया कोटा गवर्नमेंट के लिए पूछा जाएगा। तो अगर आपने करनी है तो आप येस कर दें, नहीं तो आप नो कर दें। अब मूव टू नेक्स्ट पे क्लिक करोगे फिर आपको खुलेगा सेंट्रल यूनिवर्सिटी नेशनल इंस्टीट्यूट। तो यहाँ पे भी आपने करनी है तो येस कर दें, नहीं तो आप नो यस करेंगे तो आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन फीस देनी होगी जो कि है thousand rupees for general category. और यहाँ पे आपको साथ साथ टोकन मनी भी देनी होती है, वो है टेन थाउजेंड, ठीक है। तो अब आपका आएगा डी यू के लिए। अब डी यू के अप्लाई करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं, अगर करना चाहते हैं तो आप येस कर दें। के बाद आपको यहाँ पे डिटेल्स फिल करनी है। सबसे पहले तो इलेवंथ और ट्वेल्थ का जो आपका स्कूल था उसका नेम यहाँ पे फिल कर देना है फर्स्ट कॉलम में। उसके बाद आपने यहाँ पे क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ का जो आपका स्कूल का एड्रेस है वो यहाँ पे फिल कर देना है। उसके बाद आपने क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ का जो स्कूल का पिन कोड था वो यहाँ पे लिख देना है, ठीक है। इसके बाद अगर आपके पास cw कैटेगरी में कोई कोटा है, जैसे police person quota, Indian army quota, paramilitary quota, तो आपने यहाँ पे येस कर देना है और वही कंसीडर किया जाएगा, उन्हीं लोगों को कंसीडर किया जाएगा जिन्होंने पहले आईपीयू की वेबसाइट पे जो अपना cw कैटेगरी का ऑलरेडी यहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स है वहाँ पे अपलोड कर दिए हुए हैं, ठीक है। उसके बाद आपने यहाँ पे प्रोसीड कर देना है। प्रोसीड करने के बाद आपको कुछ इस तरह से इंटरफेस देखने को मिलेगा। तो जैसे all India quota government aided yes किया था, सेंट्रल यूनिवर्सिटी येस किया था, एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपकी आ जाएगी और जो आपको काउंसलिंग का फ़ी पे करनी है वो यहाँ पे लिखी आ जाएगी और नीचे सिक्योरिटी आपको नीचे सिक्योरिटी पिन डालनी है, जो सिक्योरिटी पिन ऊपर डाल लें उसके बाद आपने प्रोसीड कर देना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे जो आपकी REGISTRATION है वो सक्सेसफुली हो जाएगी। देखो the candidate details update successfully, तो अब आपने ओके पे क्लिक कर देना है।
आपको यहाँ पे देखो, यहाँ पे चॉइस फिलिंग यहाँ पे करनी होती है। तो आपको एक कॉलेज की लिस्ट आ गई है, नीचे हर कॉलेज की सीट लिखी हुई है, किस कॉलेज की कितनी, और सामने लिखा हुआ है कि ऑल इंडिया कोटा गवर्नमेंट की है या कोई और सेंट्रल यूनिवर्सिटी की है। तो इसमें आपको चॉइस फिलिंग में फिल कर देनी है सीट्स। उसके बाद आपको क्या करना होगा, प्रोसीड फॉर पेमेंट करना। आपने यहाँ पे जो पेमेंट करनी है, जो भी पेमेंट मेथड से करेंगे आप, कार्ड से करते हैं या आप नेट बैंकिंग से करते हैं, आपको उसी से ही करनी है जहाँ पे आपको वो रिफंड चाहिए सिक्योरिटी अमाउंट, ठीक है। अब आपने यहाँ पे गो फॉर पेमेंट पे क्लिक करना है, तो जैसे आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे ऑप्शंस आ जाएंगे, आप कार्ड से करना चाहते हैं, नेट बैंकिंग से करना चाहते हैं। अब आप अपने हिसाब से जो भी आपको कंफर्टेबल हो या आपके पास जो भी कार्ड अवेलेबल हो आपने उससे पेमेंट कर देनी है। आपके पास एस बी आई की नेट बैंकिंग है, एस बी आई का आपका डेबिट कार्ड है, या कोई भी कार्ड है, आपने यहाँ से पेमेंट कर देनी है। अपनी पेमेंट कंप्लीट कर देंगे ट्यूशन फीस की, यानी कि जो सिक्योरिटी फ़ीस है, और साथ साथ अपनी जो REGISTRATION फ़ीस है, उसके बाद आपकी जो REGISTRATION है वो कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आप हर चीज़ के लिए एलिजिबल हो जाएंगे, चॉइस फिलिंग के लिए, और आपको जो कॉलेज अलॉट होता है तो वो भी अलॉटमेंट लेटर आपको मिल जाएगा। उसके बाद अपने आप कॉलेज में जाकर एडमिशन ले सकते हैं। तो ये थी allindiaayushcounseling पे REGISTRATION पे वीडियो आपको कैसे करनी है step wise. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को SUBSCRIBE कर दें और वीडियो को शेयर कर दें अपने दोस्तों तक जिन जिनको नहीं पता ayushcounseling के बारे में, जिसमें आते हैं BMS, BHMS, BUMS और BSMS।